Hello everyone, welcome to my channel. So biggest opener of the year Salaar the ceasefire is in theatres. Have you watched it or not? अगर आपने देखी तो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताइए, और अगर नहीं देखी तो hope this review will help you book your tickets. तो पूरा रिव्यू जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इंडिया के बाहुबली एक बार फिर से कमबैक कर रहे हैं बड़े पर्दे पर salaar के साथ। वैसे तो उनके हर मूवी से एक तगड़े कमबैक की उम्मीद की जाती है, लेकिन हो नहीं पाता। सो फाइनली Prashant Neel, जिन्होंने के जी एफ वर्ल्ड से पूरी इंडियन सिनेमा इंडस्ट्री को हिला डाला था, उन्होंने ये जिम्मा उठाया है। अगर आपको के जी एफ सीरीज़ अच्छी लगी है तो डेफिनेटली ये मूवी आपको पसंद आएगी। इसमें आपको ढेर सारा एक्शन और हीरोइक एलिवेशंस देखने को मिलेंगे और इसके साथ साथ एक डर्टी पॉलिटिक्स खानसार की गद्दी के लिए देखने को मिलेगी। अगर एक्टिंग की बात करें तो हर करेक्टर ने Prashant Neel के खानसार के इस दुनिया को जस्टिफाई किया है। salaar टोटली एक सिंगल स्क्रीन सिनेमैटिक एक्सपीरियंस है because there are so much whistle worthy moments, first fight, then interval action block and second half is full of them. But कुछ चीज़ों ने मुझे डिसअपॉइंट किया है, उनके बारे में भी बात करेंगे। तो ये कहानी है खानसार की, जहाँ तीन कबीले राज करते हैं, मन्नार, घणियार और शौर्यांगा। तो खानसार इंडिया में एक इंडिपेंडेंट कंट्री की तरह काम करता है। इनके अपने कानून और नियम हैं जो कि पूरे इंडिया में लागू होते हैं, बट इंडिया का कानून इनके ऊपर नहीं चलता। पूरे देश भर में इनकी दहशत है और इंडिया के होने वाले हर गैर कानूनी काम में इनका एक फ़िक्स शेयर रहता है। इसी खानसार में देवा यानी prabhas और बरदा यानी पृथ्वीराज दो दोस्त हैं। इनके बचपन का थोड़ा दिखाया गया है कैसे दोनों एक दूसरे पे जान छिड़कते हैं। वरदा वहाँ के रूलिंग किंग राजा मन्नार का बेटा है, तो कैसे इनकी दोस्ती और गहरी होती है और क्यों देवा और उसकी माँ को खानसार छोड़ के वहाँ से बाहर जाना पड़ता है, वो सब थोड़ा दिखाया गया है। इसके बाद मूवी फास्ट फॉरवर्ड प्रेजेंट में आ जाती है, जहाँ देवा एक कोल माइन में मैकेनिक का काम कर रहा है। आसाम के किसी छोटे से गांव में अपनी माँ के साथ रहता है। इसके बाद फर्स्ट हाफ में Shruti hassan की एंट्री होती है, जो फ़ॉरेन से इंडिया आती है, लेकिन इंडिया में उसके बाप का कुछ तो लफड़ा रहता है, जिसके लिए बहुत सारे गुंडे उसके पीछे पड़ जाते हैं उसको मारने के लिए, जिसकी वजह से उसका बाप उसको देवा की सिक्योरिटी में उसके घर में रखता है। तो यहाँ से फर्स्ट हाफ में prabhas का बिल्डअप स्टार्ट होता है, इंटरवल तक चलता है। कुछ कुछ जगह पे वो बिल्डअप थोड़ा ओवर लगता है, बट जब इंटरवल से ठीक पहले जो वो दो फाइट सीक्वेंसेस आते हैं वो उस बिल्डअप को जस्टिफाई करते हैं। मूवी के बीजीएम ने कहीं ना कहीं निराश किया है, क्योंकि केजीएफ की मेन ताकत उसका बैकग्राउंड स्कोर था, बट इस मूवी में उतना काम नहीं करता है। तो Shruti hassan को बचाने के लिए फिर से देवा की एंट्री खानसार में होती है। यहाँ से फिर इंटरवल के बाद फ्लैशबैक की स्टोरी स्टार्ट होती है। देवा और वरदा के बारे में थोड़ा खानसार की डिटेलिंग हमें बताई जाती है और इसी फ्लैशबैक के साथ सेकंड हाफ भी ख़त्म हो जाता है। फर्स्ट पार्ट की वो एंडिंग उतनी सेटिस्फाइंग नहीं लगी, जैसा कि के जी एफ फर्स्ट पार्ट और बाहुबली फर्स्ट पार्ट में हमें सेकंड सीक्वल के लिए थोड़ा एक्साइटमेंट रहता है और दोनों के फर्स्ट पार्ट थोड़े सेटिस्फाइंग नोट पे ख़त्म होते हैं।
और पता नहीं Prashant Neel कैसे इसे दो पार्ट में ख़त्म करेंगे, क्योंकि अभी कहानी देखने से ऐसा लग रहा है कि अभी बहुत बाकी है। अभी देवा और वरदा कैसे दुश्मन बने इसके बारे में भी हमें डिटेल में नहीं बताया गया है, जस्ट थोड़ा सा हिंट दिया गया है दोनों के अलग अलग कबीलों के बारे में। तो मे बी वो एक रीज़न हो सकता है। मुझे ऐसा नहीं लगता, क्योंकि देवा यानी prabhas की जो करेक्टराइजेशन मूवी में की गई है इज़ मैन ऑफ वर्ड्स. मुझे लगता है कि दूसरा कुछ कारण रहेगा, क्योंकि देवा अपना वादा पूरा करेगा और वरदा को साम्राज्य देने के बाद दूसरे किसी कारण से वहाँ से बाहर जाएगा। तो ये था दोस्तों मेरा रिव्यू। अभी इसके बारे में ज़्यादा बात करेंगे तो स्पॉयलर्स हो जाएगा। इनके बाद इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो लेके आऊँगा। मुझे मूवी अच्छी लगी, हालांकि कुछ चीज़ों ने निराश किया, जैसे बीजीएम, ओवर बिल्डअप और मूवी की एंडिंग उतनी सेटिस्फाइंग नहीं लगी। एटलीस्ट एक कहानी को थोड़ा ख़त्म किया जा सकता था। एक चीज़ की मैं तारीफ़ करना चाहूँगा Prashant Neel की, कि उन्होंने जो डिटेलिंग दी है खान सर की, सब एक नंबर, और सेट्स जो बनाए हैं एकदम हॉलीवुड लेवल का काम लगता है। बहुत ही अच्छी सिनेमेटोग्राफी की है एज़ कंपेयर टू के जी एफ। इधर कैमरा वर्क बहुत ही अच्छा है। थिएटर एक्सपीरियंस बहुत बहुत मज़ा आएगा आपको देखने में। So if you are a big fan of action and mass entertainers then definitely you should go for it. It's a good movie, you will enjoy this one. So thanks for watching. जल्दी मिलेंगे किसी नई मूवी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।